सो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all well और आप सबकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब बहुत अच्छे हैं। आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए मटर पालक पनीर की रेसिपी। बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। ये रेसिपी मैंने और भाभी ने मिलकर बनाया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे बनता है मटर पालक की पनीर की रेसिपी। और सबसे पहले वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड कमेंट में बताइएगा मेरी रेसिपी कैसी बनी है। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उसके लिए थैंक यू. इसी तरह अपना प्यार बांटते रहिए और मेरी चैनल के साथ कनेक्ट रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे बनते हैं मटर पालक पनीर की रेसिपी। ये वीडियो मैंने लॉन्ग थोड़ा सा बनाई थी बट इट्स ओके, अच्छी वीडियो है यार, लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा और प्रेस आइकन को ब्रेक ब्रश प्रेस करना ना भूलिएगा, सॉरी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे बनते हैं मटर पालक पनीर की रेसिपी। बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है। तो मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं। यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया हुआ है फ्रेश, मैंने कुछ गरम मसाले लिए हुए हैं, मैंने गार्लिक जिंजर का पेस्ट लिया हुआ है और मैंने फ्रेश पालक लिया हुआ है वन के जी। और यहाँ मैंने एक प्याली मटर लिया हुआ है और मैंने थ्री मीडियम साइज़ अनियन जिससे बारीक चॉप किया हुआ है। मैंने दो मीडियम साइज़ टोमेटो भी लिया हुआ। नेक्स्ट मैंने एक कढ़ाई रख दी जिसमें मैंने पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया। तो अब हमारा पानी भी बॉईल हो चुका है। तो मैं मालक पालक को सॉरी इसमें सारे पालक को ऐड कर दूँगी। पहले पालक को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। मैंने सारे पालक को ऐड कर दिया। अब इसे थोड़ी देर के लिए हम बॉयल करने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा अच्छे से इसको दबा दीजिएगा, मतलब डीप कर दीजिएगा वाटर में, ताकि ये अच्छे से बॉयल हो सके। तो देखिए हमारा पालक अच्छे से डीप हो चुका है। तो अब हम इसे कवर कर दिया मैंने। जब तक हमारा पालक बॉयल हो रहा है तब तक हम पनीर के पीसेस कट कर लेते हैं। तो मैंने एक नाइफ़ से पनीर के पीसेस कट कर लिए। आप जिस शेप में चाहे उस शेप में आप पनीर के पीसेस को कट कर लीजिएगा। मैं यहाँ थोड़ा मीडियम साइज़ इसका सॉरी स्क्वायर टाइप का चॉप कर रही हूँ, भाभी कर रही हैं, मैं भी हेल्प करती हूँ यार, साथ में ही बनाती हूँ। तो देखिए हमारा पनीर चॉप हो चुका है फाइनली, और फाइनली हमारा पालक भी बॉयल हो चुका है। सो अब हम इसे निकाल लेते हैं। बहुत ही अच्छा से अच्छे से बॉयल हो चुका है हमारा पालक। तो हम इसकी सारे वाटर को अच्छे से निकाल कर इसको ग्राइंड करेंगे। तो मैंने ग्राइंडिंग जार भी लिया हुआ है। तो देखिए हमारा सारा पालक पनीर बहुत पालक अच्छे से बॉयल हो चुका है। तो हम ऐसे निकाल लेंगे सारे पालक को एंड देन हम इसे ग्राइंड करेंगे ठंडा होने के बाद। तो थोड़ा ठंडा हो गया था तो हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए ग्राइंड हो चुका है। सो अब नेक्स्ट मैंने कढ़ाई रख दी, उसमें मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है और हम मटर को फ्राई करेंगे। मैंने एक प्याले मटर लिया हुआ था तो उसे इसे फ्राई कर लेते हैं हम थोड़ा। इससे मटर थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा फ्राई करने से।
तो हमारा मटर हो चुका है तो मैंने मस्टर्ड ऑयल फिर से कढ़ाई में डाला है। आप जितना चाहिए उसी उतना क्वांटिटी में मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकती हैं, आप जितना बना रही हैं। तो हमारा ऑयल गर्म हो चुका है तो मैं इसमें गरम मसाले डालूँगी। मैंने जीरा, सूखे मिर्चें और दालचीनी की लकड़ी और मैंने छोटी सी छोटी इलायची ली हुई है दो। तो हम जीरा डालेंगे, उसके बाद मैं सारे गरम मसाले को इसमें ऐड कर दूँगी। तो देखिए हल्का गोल्डन ब्राउन होने के बाद मैं इसमें अनियन को ऐड कर दूँगी। मैंने थ्री मीडियम साइज़ अनियन लिया होता है, जिसे मैंने बारीक चॉप किया हुआ है। तो इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसी तरह फ्राई करेंगे ताकि हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए। और हम इसी तरह चलाते रहेंगे जब तक हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो ना जाए। जब तक हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो रहा है, तब तक हम कुछ मसाला निकाल लेते हैं। मैंने one two tablespoon red chilli powder and two tablespoon coriander powder और मैंने यहाँ one tablespoon turmeric powder लिया हुआ है। तो अभी हमारा प्याज हो चुका है गोल्डन ब्राउन तो इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल देते हैं और अच्छी तरीके से मिक्स करते हैं। जब तक कि अच्छे से मिक्स हो ना जाए और प्याज और अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो ना जाए। अभी पिंक हुआ था तो हमें गोल्डन ब्राउन करना है, सो चलाएँगे इसी तरह। तो देखिए हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है प्याज तो मैं इसमें टोमेटोज़ को ऐड कर दूँगी। तो मैंने दो मीडियम साइज़ टोमेटो लिया हो तो इसे मैंने बारीक चॉप किया था। मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी ताकि हमारा टमाटर भी अच्छे से गल जाए। ये रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। अब मैं सारे मसाले को इसमें ऐड कर दूँगी। तो देखिए हमारा मसाला इसमें ऐड हो चुका है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। सारे प्याज, टमाटर और मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। आप मीडियम फ्लेम में बनाइएगा ताकि मसाला नीचे लग ना जाए। तो हमारा मसाला अब रेडी हो चुका है थोड़ा तो इसमें हम साल्ट डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग साल्ट डालिएगा। मैंने थ्री टेबल स्पून सॉरी दो टेबल स्पून नमक डाला था। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें। आप तब तक मसाले को भूनते रहिएगा जब तक मसाले में से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए मतलब मसाला अलग और ऑयल अलग ना हो जाए। तो समझिए आपका मसाला रेडी हो चुका है, भून चुका है। तो देखिए ना हमारा मसाला रेडी हो चुका है तो अब मैं ग्राइंड किए हुए पालक को इसमें ऐड कर दूँगी। तो हमने सारे पालक को आराम से ऐड कर लिया है सावधानी के साथ। तो हमारा पालक रेडी डाल चुका है मैंने और नीचे से इसको अच्छे से चलाइएगा ताकि नीचे लग ना जाए और हमारा पालक अच्छे से रेडी हो चुका है, रेडी हो जाए। अब मसाले में बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिएगा गाइस। तो इसे इसी तरह चलाते रहिए और मीडियम फ्लेम पर पकाते रहिए।
तो हमारा पालक थोड़ा चलाने के बाद मैंने कवर कर दिया था दो मिनट के लिए। नाउ देखिए मैं फिर से चला रही हूँ इसको। अब मैं इसमें मटर ऐड करूँगी। तो मैंने वन प्याले जो मटर लिया था उसे मैंने ऐड कर दिया। एंड मैंने अपने सारे पनीर्स को भी इसमें ऐड कर दिया हुआ है और अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। मैंने मटर और पनीर को दोनों को साथ में मिक्स कर दिया। वो क्लिप लॉस्ट हो गई थी, सॉरी, इसलिए ऐड नहीं कर पाई। तो इसे मिक्स करने के बाद अच्छी तरीके से चलाइए। अब इसमें आप टू ग्लास मिल्क ऐड कर दीजिए, वो भी मलाई वाला। तो मैंने वन ग्लास अभी ऐड किया है, फिर उसके बाद मैं और डालूँगी इसमें मिल्क। आप अगर मलाई यूज़ करना चाहते हैं या क्रीम अगर आपके पास हो मलाई वाला तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ नहीं था मेरे पास अवेलेबल, तो यहाँ पे मैंने वन ग्लास मिल्क ऐड किया हुआ है। नाउ मैं हाफ ग्लास और मिल्क ऐड करूँगी। तो मैंने मिल्क अच्छे से ऐड कर दिया हुआ और अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया हुआ है। इससे इसकी ग्रेवी बहुत ही लाजवाब बनेगी, बहुत ही बेहतरीन। सो नाउ मिक्स, तो मैं इसे कवर कर दूँगी थोड़ी देर के लिए, क्योंकि कवर करने से थोड़ी अच्छी सी इसकी स्वाद और टेस्ट अच्छी सी आएगी। तो अच्छे से मिक्स होने के बाद आप इसको कवर कर दीजिए ओनली फाइव मिनट। तो देखिए हमारा मटर पालक पनीर बनकर रेडी हो चुका है। तो मैं इसमें धनिया से गार्निश कर दूँगी। आप चाहे तो धनिया को ग्राइंडिंग जार में पीस सकते हैं पालक के साथ ही, या बाद में भी डाल सकते हैं। मैंने बाद में डाला तो आप डाल सकते हैं। तो मैंने थोड़ी देर के लिए कवर कर दिया। तो अभी मेरा मटर पालक पनीर बनकर रेडी है। तो मैं इसे गर्मा गर्म सर्व करती हूँ। आप देखिए बहुत ही बेहतरीन, बहुत टेस्टी बनकर रेडी है मटर पालक पनीर। सो वीडियो को लाइक करिएगा एंड कमेंट में बताइएगा कैसे बनी है मेरी रेसिपी। ये देखिए मेरी मटर पालक पनीर की बनकर रेसिपी तैयार है। जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो को लाइक कर दें अगर अच्छी लगी हो तो, और कमेंट में बताइएगा जो चीज़ अच्छी लगी और नहीं लगी, और ट्राई करना है तो नहीं करना है तो भी यार बता दीजिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर भी करिएगा मेरी वीडियोस को और ये रेसिपी को। तो कैसे लगे लाइक करें। Don't forget to subscribe and don't forget to press the bell icon ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। Thanks for watching.